नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा धनु राशि 1 August 2023। पहली अगस्त अभी 2023 की आने वाली है, तो उसके बाद की जो हिलचाल होने वाली है, जो मैं आपको थंबनेल में, हेडिंग में आपको लिखा हुआ है, बताया हुआ है, तो यहाँ जो हिलचाल होने वाली है वो सबसे अलग होने वाली है, जरा हट के होने वाली है। और वो हिलचाल आपको अर्श से फर्श पे और फर्श से अर्श पे ला सकती है। दोनों पॉसिबिलिटी यहाँ बनने वाली है। देखिए, ग्रह अपना खेल खेल के जाता है। यहाँ जो ब्रह्मांड का सबसे ताकत वाला अशुभ ग्रह है राहु केतु, दो प्लैनेट्स, उनकी यहाँ बात करेंगे। यहाँ करीबन 30 अक्टूबर से वो चेंज होने वाले हैं दोनों प्लैनेट्स। लेकिन ये जो दो प्लैनेट्स है वो आने से जब उनकी डेट्स चेंज होने वाली है, राशि परिवर्तन चेंज होने वाला है, उससे आने से 5 या 6 महीने पहले उनकी असर दिखाई देती है। कभी पहले दिखाती है, कभी बीच में, कभी स्टार्टिंग में, कभी मिडल में और कभी लास्ट में, और उसके लास्ट में जाने के बाद भी 3-4 महीने तक उसकी असर देखने को मिलती है। क्योंकि सबसे बड़ा पावरफुल प्लेनेट से अशुभ ग्रह, दानव ग्रह जिसको बोलते हैं राहु केतु, एक ही शरीर का हिस्सा है। जो सिर है वो राहु बना हुआ है, जो धड़ है वो केतु बना हुआ है। दोनों पाप ग्रह में शामिल होते हैं। लेकिन यहाँ दोनों की काम करने की जो प्रक्रिया है, जो सिस्टम है, वो हटके है। क्योंकि यहाँ झगड़ा जो हुआ था वो अमृत को लेकर हुआ था, और अमृत किसने पिया वो अभी भी असमंजस में है। सभी भी जो जितने भी ज्योतिषी है, बहुत सारे केतु ने अमृत पिया है, बहुत सारे राहु ने पिया हुआ है। ये अभी भी क्लियरिटी लोगों के अंदर नहीं है। शास्त्र बता रहा है राहु ने पिया हुआ है, प्रैक्टिकल बता रहा है केतु ने पिया हुआ है, फिर भी दोनों को साथ में रख के ही प्रिडिक्शन किया जाता है। एक बार का ऐसा सोच लिया जाए कि भाई पास तो आखिर हुआ है दोनों में से ही, पहले गले में से उतरकर फिर नाभि में गया है, तो यहाँ उदर में, तो यहाँ ये सब चीजों का बहुत ही अध्ययन करना पड़ता है। तो यहाँ ये दोनों प्लैनेट्स अक्टूबर के अंदर करीबन 30 अक्टूबर के आसपास राशि चेंज करने वाले, लेकिन इसकी जो असर है वो 1 अगस्त से दिखाई देने वाली है आपको।
तो ऐसा कौन सा सिचुएशन बनने वाली है, ऐसी कौन सी घटनाएँ अभी आपके साथ बनने वाली है, इसका यहाँ अपने फलादेश करेंगे, प्रिडिक्शन करेंगे क्या क्या चीजें बन सकती है। ये ज्योति है, प्रकाश है, कोई एकदम हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, सिक्सटी सेवेंटी एट्टी परसेंट के करीब करीब ये शास्त्र आपको ले जा सकता है वहाँ तक। तो यहाँ राहु फोर्थ हाउस में आपकी राशि से मीन राशि में भ्रमण करेगा और राशि से दसवें स्थान में केतु भ्रमण करने वाला है। ये दोनों प्लैनेट्स जैसे मैंने बताया बहुत ही भयानक, बहुत ही खतरनाक, दहशत फैलाने वाले, बहुत ही अलग ही प्रकार का इनका हिसाब होता है। राहु फोर्थ हाउस में दसवें स्थान में केतु, चौथे स्थान में राहु सबसे भारी गिना गया है। जब भी जितने भी हाउस है उसमें से जब फोर्थ हाउस में राहु आता है तो व्यक्ति को हिला देता है ऊपर से नीचे तक। यहाँ फोर्थ हाउस में राहु और दसम स्थान में केतु। देखिए अभी अभी लास्ट ईयर ही आपने सब यहाँ सिचुएशन देखी हुई है, आपने घर लिया है, मकान लिया है, गाड़ी ली है, नया बिजनेस स्टार्टअप किया है, नई जॉब आपको मिली है, कुछ ना कुछ नया सेटअप यहाँ सब अच्छी तरह से हुआ है। अभी फिर से वहाँ यहाँ राहु का भ्रमण होने वाला है फोर्थ हाउस में। जब यहाँ गुरु चल रहे थे, पिछले साल की बात कर रहे हैं 2022 में, और जनवरी फरवरी में अप्रैल में राहु गुरु चेंज होके मेष में आ गए, लेकिन अभी तक पहले फरवरी से अप्रैल से पहले वो मीन में चल रहे थे। 2022 से लेकर 2023 के अप्रैल तक गुरु मीन राशि में चल रहे, तो ये सब सिचुएशन आपके लिए बहुत बेहतरीन हो गई थी। घर, गाड़ी, मकान, जॉब, बिजनेस, नया कुछ स्टार्टअप मिल गया आपको, नया कुछ अच्छा आपको आगे बढ़ने का मिल गया। लेकिन यहाँ अभी यहाँ से गुरु निकल गए हैं, गुरु खुद यहाँ आ गए फिफ्थ हाउस में, लेकिन राहु यहाँ से निकलकर यहाँ अभी जाने वाले हैं। यहाँ फोर्थ हाउस में राहु, मैंने जैसे बताया आपको, बहुत ही डेंजर, बहुत ही गंभीर, बहुत ही समस्या क्रिएट करने वाला यहाँ प्लेनेट से। फोर्थ हाउस में राहु भले भले को ऊपर से नीचे फेंक देता है, क्योंकि यहाँ दसम स्थान में केतु चल रहा है। केतु मैंने जैसे बताया दोनों के काम करने की जो प्रक्रिया है, जो सिस्टम है, वो सबसे अलग है। केतु कर्मों का हिसाब माँगता है, व्यक्ति ने कैसा जीवन जिया है। जो हाउस में कर्म स्थान दसवां स्थान होता है कर्म का, आपने बिजनेस में काम काज में कैसा हिसाब किताब रखा है, यहाँ वो आपको सिस्टम का फल मिलने वाला है। जो केतु, केतु एक ऐसा प्लेनेट से जो व्यक्ति को निहाल भी कर देता है। हमारी डेफिनेशन के हिसाब से अमृत जो पिया है वो केतु ने पिया है। केतु अमरत्व हो गया है, जिसका केतु बढ़िया होता है वो अमरत्व, मतलब जो अमृत पीते हैं वो अमर हो जाते हैं, उसका मृत्यु नहीं होता है। तो वैसे यहाँ जो केतु है वो मतलब अमृत जो केतु ने पिया हुआ है, इसलिए कर्म का हिसाब लास्ट में केतु के पास आता है। जो भी आपने सिस्टम से जीवन जिया है, नहीं जिया है, उसका हिसाब यहाँ केतु करता है। तो यहाँ दसम स्थान में केतु आया हुआ है, तो आपने जीवन कैसा जिया है, लास्ट 18 साल का हिसाब अभी आपको यहाँ दिखने वाला है। 18 इयर्स में राशि बदलता है केतु। आज से 18 साल पहले आपका जीवन कैसा था, तब वो आपको मालूम होगा कैसा पीरियड आपने देखा। अभी फिर से वो यहाँ पॉइंट आया है। 18 साल में आपने कैसे जीवन जिया है, भगवान ने ये पृथ्वी पे आपको भेजा है, सब एसेट्स कुदरत की है, भगवान की है, मालिक की है, और वो हम सब यूज कर रहे हैं। तो उसका आपने कैसे उपभोग किया है, कितने को आपने सहारा दिया है, कितने का आपने ये मतलब शोषण किया है, कहीं ना कहीं आपने किसी का दिल दुखाया, दिल दुबाया, कहीं ना कहीं ऐसी समस्या आपको देखने को मिली और अपना इंटेंशन ज्यादा देखा, ये सब चीजों का यहाँ आपको हिसाब किताब देखने को मिलेगा। इसलिए ग्रह किसी को खराब किसी को अच्छा नहीं होते, जो अपने जीवन, अपना कर्म, अपने आपने कैसा जीवन जिया पिछला पांच दस पंद्रह साल बीस साल, उसका ही अपने को सब चीजें देखने को मिलती है। तो यहाँ दसम स्थान में केतु है, अगर आपने अच्छा जीवन जिया है तो ये बात तय है कि ये टाइम के अंदर आप टॉप के पोजीशन पे बैठने वाले हैं। ऐसा कोई इंसिडेंट, ऐसा कोई बनाव, ऐसा कोई संजोग बनेगा जो अपने आप आपके जीवन में बहुत सारे चेंजेस लाएगा। यहाँ घर छोड़ना पड़ेगा, गाड़ी, मकान, ये सब चीजों में समस्या आ सकती है। माँ से लगते रिश्तों में समस्या आती है, माता पिता उनके स्वास्थ्य को लेकर आपको थोड़ा चिंतित रहना पड़ेगा। यहाँ कुछ न कुछ ऐसे इंसिडेंट बन सकते हैं जो आपको अनएक्सपेक्टेड, आपने सोचा भी नहीं वैसा हो सकता है। अचानक से आपको घर से बाहर हो जाना पड़ेगा या आपको दुकान घर छोड़नी पड़ सकती है। आपने अभी-अभी ये सब चीजें ली है, लेकिन अगर आपकी सिचुएशन ग्रहों की या दशा, अंतरदशा, कुंडली ठीक नहीं है तो यहाँ ये सब सिचुएशन आपको देखने को मिल सकती है। राहु केतु मैंने जैसे बताया सबसे भारी प्लैनेट्स होते हैं, हिला के रख देते हैं व्यक्ति को, अर्श से फर्श तक और फर्श से अर्श तक भी ले जा सकता है। ये ही राहु केतु। जैसे मैंने बताया, कोई अभी आपके बरसों से आपकी कोई जमीन बिक नहीं रही है तो अभी बिक सकती है और कहीं ना कहीं आपको उसमें अच्छा आउटपुट भी आ सकता है, क्योंकि यहाँ केतु चल रहा है। आपने कैसे वो जमीन ली है, मकान ली है, कैसे ये सब चीजें ली है, उसके ऊपर ये सब दारोमदार रहता है। इसलिए आपने ऊपर नीचे छल कपट से कहीं ना कहीं ये सब करके अगर ये सब चीजें की है तो यहाँ केतु अभी आने वाला है, वो आपको पकड़ सकता है और सब आपका पिटारा खोल सकता है, हिसाब किताब अभी खोल सकता है। इसलिए अच्छा जीवन जीना जरूरी है। तो यहाँ राहु और केतु डराने का कोई मतलब नहीं है, भाई बिना प्रीत नहीं। अगर आपको बताया नहीं जाएगा कि आगे खड्डा है, आगे कोई ना कोई लाल बत्ती जैसा है, तो आप थोड़ा घूम के जाइए या वेट कीजिए, फिर बाद में जाइए। तो यहाँ ये सब समस्या आपको देखने को मिल सकती है, इसलिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, वॉच करना पड़ेगा, सब चीज़ों के लिए अलर्ट रहना पड़ेगा, तभी आप ये सब चीज़ों में से सर्वाइव हो सकते हैं। ओवरऑल ये चीज़ें आपको घर, मकान, गाड़ी, बिजनेस, जॉब, इसमें ज़्यादातर समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इसीलिए अभी जो दूसरा मेरा एक अगला वीडियो आएगा उसमें आगे कैसे चलना है, किस हिसाब से रहना है, किस हिसाब से प्रिकॉशन लेना, क्या रेमेडीज है, उसके ऊपर थोड़ी चर्चा करेंगे। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।